अई विद्यार्थिनहां हार्दं स्वागतं अध्येकं अपूर्वं विशयं अहं बोधयामे अपारे सम्स्कृत साहित्ये वेदाह पुराणानी स्मृतयह वेदांगानी काव्यादयह भहवः ग्रंथाह संति तस्मिन् तस्मिन् काले विद्यमानाह रशितुल्याह जनाह तादर्शा काव्ये स्वानुभवं प्रकटितवंतह सरवेशु काव्येशु वेदवेदांगेशु विद्यमानानाम सुष्ठु वचनानी समीचीन वचनानी यानि संति तेशाम संग्रहह एव सुभाशितम इती लोके प्रसिद्धम अस्थी किन्नाम सुभाशितम शब्दस्य अर्थक कहा चिंत यामाह कलो सुष्ठु भाशितम सुभाशितम इती सुभाशित पदस्य अर्थक सुवचनम इत्यर्थक सुभाशितम इती कश्चन ग्रंथह नास्ती पूर्वम नासी इत्यर्थक सर्वेशु सम्स्कृत साहित्य ग्रंथेशु विद्यमानानाम सुवचनानाम संग्रहह एव सुभाशितम इती प्रसिद्धम लोके वर्तते अनंतरम सुभाशितानाम संग्रहम कृत्वा बहवः ग्रंथान रचया मासुः सुक्ति मुक्तावली सदुक्ति करणामृतम सुभाशितरत्न भांडागारह भर्त्रहरेह शतकत्रयम एवं बहवः सुभाशितक ग्रंथाह लोके अत्यंतम प्रसिद्धाह वर्तते अस्तु सुभाशितं प्रकारत्त्रेण अस्मान मौल्यं बोधयती तत कथं कानिचन सुभाशितानी विधिरूपेण नियमान बोधयंती मौल्यं कथयंती अन्यानी कानिचित सुभाशितानी निशेधरूपेण एवं नकर्तव्यं इति निशेधरूपेण अस्मान बोधयंती अपिच अञ्याने सुभाशिताने संती अन्योक्ति रूपेण अस्मान बोधैंती एवं प्रकारत्रेण सुभाशितं अस्मान जीवनानुभवं बोधैंती इदानेम पश्यामह, एकम सुभाशितं पश्यामह, वयम सर्वेपी चात्राह, विद्याभ्यासं कर्तुम् विद्यालयं आगच्चामह, परंतु कदाचित सम्षयह उदेती, विद्यायाहकिं महत्वं उता धनसंपादनस्या इती, अतहा एकम सुभाशितं ज्ञानस्य मौल्यं एवं प्रतिपादयती एकम सुभाशितं पश्यामह, अहम एकवारं पठामी गायामितत सुभाशितं नचोरहार्यं नचराजहार्यं नभ्रात्रभाज्यं नचभारकारी व्यये कृते वर्धत एवनित्यं विद्याधनं सर्वधन प्रधानं इती, सर्वेशु धनसमुहेशु विद्याधन सेव अत्यंतं प्राशस्त्यं वर्तते इती, एतत सुभाशितं प्रतिपादयती अस्य सुभाशितस्य अर्थख कहा, अर्थम ज्ञातुम अस्य पदच्चेदह करणीयह एकाइकं पदं विभज्य विभज्य अस्माभिही ज्ञातव्यं भवते, तत कथं पदच्चेदह कथं भवते, न चोरहार्यं, न च राजहार्यं, न भरात्र भाज्यं, न च भारकारी, व्यएकृते वर्धते एव नित्यं विध्याधन म सरुवधन प्रदानं इति समस्रितं अत्यंतं वाईज्ञानिक भाश अस्ति अतहा सम्स्कृते एकस्मिन्वाक्ये विद्यमानानी पदानी यत्र कुत्रापे स्थापयामह चेत अर्थे वित्यासह नभवती अतहा चंदो नियमानु सारेन शब्दाहा श्लोके निक्षिप्यंते श्लोकस्य अर्थम अवगंतुम अन्वयह इतिकर्थव्यह भवती अर्थानु गुणं शब्दानाम पुनस्सयो जनं इत्यर्थः अस्तु अन्वयं एवं भवती विद्याधनम चोरहार्यम नचोरहार्यम राजहार्यम न भ्रात्रभाज्यम न भ्रात्रभाज्यम भारकारी न व्ययेकृते नित्यम वर्धते एवा अतहा विद्याधनम सर्वधनप्रधानम इति इता निम धनं पश्यंतु, अण्य संपदह भवंती थदपि पश्यंतु, विध्याम पश्यंतु, अत्र विध्यायाह महत्वं इति प्रतिपादयती. तत कतम यदी विद्ध्याम संपादयामह चेत ताम विद्ध्याम चोरह तसकरह अपहर्तुम नशक्कनोती ममसकाशे धनम अस्ति चेत तत चोरह अपहरती अथवा अन्य संपदह वर्तंते चेत अन्याईह अपहर्यंते परंतु विद्ध्याम अपहर्तुम यखकोपि नशक्कनोती अथवा चोरहार्यम न भ्रात्र भाज्यम न ममा ग्रहे कृशिभूमय ह वर्तंते कालांतरे एताम कृशिभूमिम भ्रात्रह मिलित्वा विभज्य उपभुंजनते परंतु अहम विद्ध्याम संपदयामे चेत विद्ध्यायाह विभागं कृत्वा अन्याईह अन्याईह स्वीकर्तुम न शक्यते इत्यर्थः यह विद्याम आर्जयती तस्मिनेवसा विद्यावसती इत्यर्थः नच राजहार्यम इत्यपरह विशयह अस्माकम सकाशे निर्मितानी बहुधन साधितानी ग्रहाणी संति चेत कदाचित सर्वकारह अपहरती बहु धनम वर्तते चेत टैक्स रूपेन कर रूपेन सर्वकारह तदा पहरती परन्तु विद्या अस्तिचेत अस्माकम सकाशे सर्वकारह किमापी करतुम नशक्नोती नच राजहार्यम इदानीमेव कथितं न भ्रात्र भाज्यम भ्रात्र विही सहोधरैही भाज्यम विभग्य भोक्तुम नशक्यते इत्यर्थः न भ्रात्र भाज्यम नच भारकारी अन्य संपदह याह वर्तंते ताह सर्व्वाह अपी भाररूपिनह ममसकाशे गणक यंत्रम अस्ति एत धनम किन्तु भाररूपम वर्ततेतत। धनम भाररूपम यदि विद्याम संपदया महा विद्या भारकारी न लगुरूपे न अस्माकम मनसी अस्माकम आत्मनी विद्या तिष्ठती तिर्थः नच भारकारी व्येक्रते वर्धते एवनित्यम इत्युक्ते विद्यायाह व्ययंकुर्महचेत चात्रेभ्याह पाठयामहचेत पाठितुहु अध्यापकस्य विद्या अभिवर्धते तिर्थः यखकोपि विद्यावान यदि विद्याम अन्येभ्याह प्रदास्यती तदा विद्याय प्रतिनित्यम् विद्यायाह अभिवृध्धिह भवति प्रतिनित्यम् विद्याधनम् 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 अस्माकम कर्म इदानें वर्तते अस्माकम तपह कर्म वर्तते विद्यायाह संपादनम बाल्ये संपादिता विद्या कौमारे अनंतर जीवने अस्माकम सुखाय भवति अतहा धनचिंताम त्यजंतु अन्यसंपदह चिंताम त्यजंतु केवलं विद्यायाह सपाधनं कुर्मह विद्याधनं अस्ति चेत मनुषयह धनवान भवति यदी विद्याएवनास्ति विद्यासंपदेवनास्ति चेत मनुष्य सहा धनेन धनवानपी लोके पुज्यह नभवति अतहा विद्वान सरुवत्र पुज्यते विद्वान्यह वर्तते सहसर्वेश लोकेश पुज्यते अस्माभिही विद्यायाह संपादनं करणीयं इतत सुभाशितं लोके विद्यमानेशु अनेशु धनेशु विद्याधनं एवसर्वप्राशस्त्यं इती अस्मान बोधयती एततेकं सुभाशितं सुभाशितं ग्रं अस्या सुभाशित अस्या अर्थाह अवगताह इती चिंतयामि ग्रहं गत्वा सर्वेपी पुनहा पुनहा एतत सुभाशितं पठंतु मननं कृत्वा अगच्छंतु श्वहा नूतनं कंचिद्विशयं अहं प्रस्तोमि धन्यवाद हा झाल